एकदम ठंडी की स्पेशल रेसिपी दोस्तों, बहुत ही यूनिक और टेस्टी। इस तरीके से बनाएँगे तो आपके पूरी पराठा दो एक्स्ट्रा ही ख़त्म हो जाएँगे। बहुत ही लाजवाब बनते हैं। तो देखिए, हमने 200 ग्राम यहाँ पे बथुआ लिया है दोस्तों। बथुआ में अनेक तरह की घास मिली हुई रहती है तो इसलिए हम अच्छी तरह इसे पहले साफ़ करेंगे और पत्तियाँ और ऊपर का भाग, मुलायम भाग तोड़ के अलग करेंगे। हार्ड पार्ट हटा देंगे। इस रेसिपी में हमें ये हार्ड वाला पार्ट नहीं चाहिए दोस्तों। तो इसमें धूल मिट्टी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है तो इसलिए इसे अच्छी तरह पाँच छः बार कम से कम धोएँ। देखिए, पैन में चढ़ाए हैं पानी, क्योंकि ये क्वांटिटी कम है तो हम पैन में ही बनाएँगे और इसे डाल देंगे। मैंने तीन चार बार बथुए को अच्छी तरह धो लिया है। अक्सर पूरी पराठा के साथ सर्व करने के लिए हमें कुछ न कुछ चाहिए होता है दोस्तों। और बूंदी का रायता तो आप बहुत बार खा चुके हैं, या एक बार ये बथुए का रायता मेरे तरीके से बनाइए। और इसमें जो मैं स्पेशल तड़का लगाऊँगी वो तो इसकी जान है दोस्तों। तो देखिए हो चुके हैं, हमने गैस बंद कर दिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और ठंडा होने देती हूँ। देखिए एक कप लिए हैं दही, फेंटी हुई दही है दोस्तों। आप ज़्यादा खट्टी दही ना लें, ये ज़्यादा खट्टी दही नहीं है, घर का जमाया हुआ दही है। तो यहाँ पे हमने इसे पीस लिया है बथुए को। देखिए अब ज़रूरत के हिसाब से आप डालें, मैं दो चम्मच भर के डाल रही हूँ कि ये ख़त्म हो जाएँगे तो हम फिर से बना लेंगे और ज़रूरत लगेगा तो इसी में भी मिला लेंगे हम। तो अच्छी तरह हमें बथुए को मिला लेना है। थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे इसमें, थोड़ा सा ये काला नमक ज़रूर डालें। इस तरीके से बनाएँगे दोस्तों तो सारे पुराने तरीके भूल जाएँगे। और मैं घी ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच, आप तेल भी ले सकते हैं लेकिन घी में इसका टेस्ट बढ़ जाएगा दोस्तों। आधा चम्मच जीरा, दो सूखी मिर्ची। आप एक बार ये तरीका ज़रूर देखिएगा, सभी को बहुत पसंद आएँगे। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाले हैं और सफ़ेद तिल बहुत लोग नहीं डालते हैं, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के तो देखिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। यहीं पे एक बारीक हरी मिर्ची, आप हरी मिर्च उसमें भी डाल सकते हो रायते के साथ, बथुए के साथ, लेकिन इस तरीके से तड़का लगा के देखिएगा। एक बड़ा चम्मच चीनी। अब ये चीनी हम इसलिए इसमें डाल रहे हैं, पीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन ये कैरेमलाइज हो जाएगा तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आधा कप के करीब धनिया, ये ज़रूर डालें दोस्तों।
और इस तरीके से भून के ही डालें। इसमें रायते में बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है इससे और बहुत ही ला रायता हमारा टेस्टी बनेगा। इस तरीके से तड़का लगाएँगे तो। और पराठों के साथ सर्व कीजिए। कभी-कभी सब्जियाँ भी खाने का मन नहीं रहता है तो उस समय आप ये पराठे रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो हमारा तड़का भून के एकदम तैयार है। तो देखिए ऊपर से लगाते हैं हम इसमें तड़का। बहुत ही टेस्टी बनती है इस तरीके से दोस्तों। ठंडी में ही बथुआ मिलता है और ये इसे आप रूम टेम्परेचर पे भी रख के चार पाँच दिन आराम से खा सकते हैं। तो और थोड़ा सा मिर्ची और भुने हुए जीरे का पाउडर, तो हमारा चटपटा रेसिपी तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। और कैसी लगी ये रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मिलते हैं इससे भी अच्छी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.